नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। इतिहास जब रचा जाता है, किसी को इसका बोध नहीं होता, ना रचने वालों को और ना ही देखने वालों को। ठीक सौ साल पहले जनवरी 1920 में जब महात्मा gandhi पहली बार पंजाब के लिए रवाना हुए, कौन जानता था कि कुछ ही महीनों में वे राष्ट्रीय आंदोलन को एक नई दिशा दे देंगे। 1920 एक तरह से एक नई इपोक की शुरुआत थी। अगले तीन दशक में हमारे नेशनल मूवमेंट का गोल्डन पीरियड था। इन तीन दशकों में तीन महत्वपूर्ण आंदोलन हुए। हिंदुस्तान की जनता पॉलिटिसाइज हुई, जिसकी वजह से अंग्रेजी हुकूमत को हिंदुस्तान छोड़ना पड़ा। ऐसा नहीं कि मैं इतिहास के ये पन्ने सिर्फ इसलिए खोल रहा हूं क्योंकि ये बातें सौ साल पुरानी हैं। अगर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट किसी और पीरियड से रिलेटेड होता तब भी मैं उसकी याद आज के भारत में जरूर करता। इसमें कोई दो राय नहीं कि पास्ट और प्रेजेंट का एक डायनामिक रिश्ता होता है। इतिहास हमें सिखाता है और समकालीन घटनाएं हमें इतिहास की याद दिलाती है। आज समाज में ऐसी कौन सी हलचल हम देख रहे हैं जिसकी वजह से नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को याद करना जरूरी है। मई 2019 के नतीजों के बाद सब मानने लगे थे कि देश में राजनीतिक कॉन्टेस्टेशन का वक्त खत्म हो गया है। bjp के जीत के बाद किसमें विरोध या विद्रोह की राजनीति करने के लिए उत्साह या एनर्जी बची थी। सरकार ने भी एक के बाद एक रिप्रेसिव कदम उठाए। आरटीआई एक्ट को डाइल्यूट कर दिया गया। अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट में संशोधन करके स्टेट पावर्स को बढ़ा दिया गया। ट्रिपल तलाक कानून का डॉग विसल बजा दिया गया। और सबसे बड़ी बात, जम्मू कश्मीर का स्टेटहुड खत्म कर दिया गया। आर्टिकल 370 को बस कागजी प्रोविजंस में तब्दील किया गया।
फाइनली पार्लियामेंट के विंटर सेशन में फुल स्पीड से सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को पास कर दिया गया। लेकिन इस बार जनता चुप नहीं रही। CAA के एनैक्टमेंट के पहले से ही असम और नॉर्थ ईस्ट में प्रोटेस्ट्स हो रहे थे। अल्टीमेटली सरकार को प्रधानमंत्री नरेंद्र modi और जापान के शिंजो आबे के बीच हाई प्रोफाइल गुवाहाटी में समिट मीटिंग को ऐन मौके पे कैंसिल करना पड़ा। हालाँकि नॉर्थ ईस्ट में CAA का विरोध पहले से कम हो गया है, लेकिन इस कानून के खिलाफ आंदोलन देश के अलग-अलग शहरों और कस्बों में लगातार फैलता जा रहा है। bjp सरकार के खिलाफ आइडियोलॉजिकल कॉन्टेस्टेशन का दौर शुरू हो गया है। लोग नागरिकता को धार्मिक पहचान या रिलीजियस आइडेंटिटी से लिंक करने के विरोध में सड़कों पर निकल आए हैं। bjp और संघ परिवार की राजनीति सांस्कृतिक राष्ट्रवाद की भावना को प्रमोट करती है। जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं या फिर लगातार शामिल होते जा रहे हैं, वे सिर्फ अपनी लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं। जिस तरह से 100 साल पहले हर हिंदुस्तानी ने gandhi जी के आवाहन पर दूसरों की लड़ाई को भी अपनाया था, उसी तरह एक दूसरे के साथ आज आम भारतीय खड़े हो रहे हैं। CAA से मुसलमान को खतरा ज्यादा महसूस जरूर हुआ है, मगर आंदोलन में सिर्फ मुसलमान नहीं है, hindu और बाकी धर्मों के लोग भी हाथ में हाथ डालकर, कंधे से कंधे मिलाकर स्टेट पावर को रेजिस्ट कर रहे हैं। 100 साल पहले khilafat आंदोलन और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के दौरान hindu मुसलमान एकजुट हुए थे। उन्होंने देश की रिलीजियस यूनिटी और डाइवर्सिटी को दर्शाया था। उसी तरह से प्रोटेस्टर्स एक बार फिर से दिखा रहे हैं कि हम अनेक भले ही हों, लेकिन जब भी हम में से किसी पर भी हमला होगा तो हम यूनाइटेड हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि gandhi जी ने khilafat आंदोलन को आज़ादी की लड़ाई में क्यों शामिल किया था? आखिरकार मुद्दा तो मूलतः धार्मिक था और हिंदुओं का इसे क्या लेना देना था। ओटोमन एम्पायर का रेस्टोरेशन या फिर khilafat का इन्फ्लुएंस कहां तक हो, उसे हिंदुओं के एग्जिस्टेंस पर क्या असर होता। फिर भी khilafat और नॉन कोऑपरेशन की बात आज भी एक ही सांस में क्यों की जाती है? बात समझने के लिए हमें थोड़ा और पीछे 1915 में जाना होगा। उस वक्त gandhi जी साउथ अफ्रीका से वापस आए थे। इंडियन नेशनल मूवमेंट उस समय या तो पॉलिटिक्स ऑफ स्टडी लिमिटेशंस के स्टेट में था, क्लासेस का मूवमेंट था जिसमें मासेस मिसिंग थे, gandhi जी मानते थे जब तक आम hindu और मुसलमान साथ नहीं आएंगे, एक प्लेटफॉर्म में कॉमन कॉज नहीं एस्टैब्लिश करेंगे, आज़ादी की लड़ाई जन आंदोलन या मास मूवमेंट नहीं बन सकती। जब से 1885 में congress का गठन हुआ था, मुसलमान कम आकर्षित हुए थे। 1906 में muslim league का गठन के बाद ये तो और कम हो गया। gandhi जी मानते थे मुसलमानों का राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल होना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए उन्होंने khilafat आंदोलन को सपोर्ट किया और congress के एजेंडा में उसे शामिल किया। साउथ अफ्रीका में gandhi जी ने रेशियल प्रेजुडिस के खिलाफ जो आंदोलन शुरू किए थे, उनके प्रमुख फंडर्स मुसलमान थे। भारतीय डायस्पोरा में धार्मिक आइडेंटिटी के हर्डल को लांघते हुए यूनिटी एस्टैब्लिश करनी आसान बात थी। वहां सब पहले इंडियन थे और बाद में hindu, मुसलमान, क्रिश्चियन या पारसी। भारत में भी gandhi जी इसी मॉडल को अपनाना चाहते थे, लेकिन gandhi जी को पता था कि कॉलोनियल रूल के खिलाफ hindu muslim जॉइंट फ्रंट बनाना बहुत मुश्किल था। बहुत समय से अंग्रेज दोनों समुदायों को एक दूसरे के खिलाफ लड़ाते रहते थे। उनमें हिस्टोरिकल मतभेद भी थे और अंग्रेज डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को अपना चुके थे। 1909 में इंपीरियल काउंसिल के चुनाव में मुसलमानों के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट भी बना दिया गया था। लेकिन gandhi जी विजनरी और बहुत बढ़िया स्ट्रैटेजिस्ट थे। उन्होंने रोलेट एक्ट के खिलाफ सत्याग्रह को जालियांवाला बाग मैसेकर के अगेंस्ट सेंटिमेंट और khilafat आंदोलन के साथ मर्ज कर दिया। उन्होंने congress के दूसरे नेताओं को भी इस दिशा में कन्विंस कर दिया। मॉडर्न इंडिया के इतिहास में 1920, 21 और 22 तक का आंदोलन hindu muslim यूनिटी का हाई पॉइंट था। khilafat आंदोलन को समर्थन मिलने की वजह से मुसलमानों की सोच में भी बदलाव आया। आंदोलन में हिस्सेदारी सिर्फ इसी इशू की वजह से नहीं रही, मुसलमान भी नेशनलिस्ट आइडियाज को शेयर करने लगे। gandhi जी कहते थे, मुसलमानों का दर्द हमारा दर्द है। इसका रेसिप्रोकल सेंटिमेंट जल्दी देखने को मिला। कुछ समय बाद इस पैन इस्लामिक सिंबल ने पैन इंडियन यूनिटी के रास्ते खोल दिए। धीरे धीरे मुसलमान भी इंडियन नेशनल मूवमेंट के मेन स्ट्रीम में शामिल होने लगे।
khilafat आंदोलन और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हिंदुस्तान के इतिहास में पहला मास मूवमेंट या जन आंदोलन था। congress के बहुत नेता अंधेरे में छलांग लगाने के लिए अनश्योर थे, मगर gandhi जी और उनके खास साथियों ने सबको कन्विंस किया। शुरुआत से ही आंदोलन दुनिया के सामने अहिंसा या नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट का प्राइम एग्जाम्पल बन गया। इंडियंस ने कॉलोनियल रूलर्स के ऊपर मॉरल विक्ट्री हासिल कर ली। 5 जनवरी 1920 को gandhi जी ने डिसऑर्डर्स इंक्वायरी कमेटी, जिसको हंटर कमेटी भी कहा जाता था, उसको एक महत्वपूर्ण बयान दिया था। ये कमेटी british सरकार ने जालियांवाला बाग मैसेकर को इन्वेस्टिगेट करने के लिए नियुक्त की थी। इस स्टेटमेंट में gandhi जी ने सत्याग्रह के प्रिंसिपल्स को समझाया। gandhi जी ने बताया कि उन्होंने साउथ अफ्रीका में सत्याग्रह सक्सेसफुली प्रैक्टिस किया था। उन्होंने आर्ग्यू किया राजनीतिक एरिना में जनता के स्ट्रगल का मुख्य थ्रस्ट हर अनजस्ट कानून के खिलाफ होता है। उन्होंने अपने स्टेटमेंट में लिखा, Satyagraha largely appears to the public as civil disobedience और civil resistance. It is civil in the sense that it is not criminal. उन्होंने आगे लिखा, in my opinion the beauty and the efficacy of Satyagraha is so great and the doctrine so simple that it can be preached even to children. और आगे उन्होंने आर्ग्यू किया, when the Rowlatt bills were published, I felt they were so restrictive of human liberty that they must be resisted to the utmost. I observed too that the opposition to them was universal among Indians. No state, however despotic, has the right to enact laws which are repugnant to the whole body of the people, much less a government guided by constitutional usage and precedent such as the Indian government. क्या आपको उनकी बातें आज के कॉन्टेक्स्ट में रेलेवेंट नहीं लग रही हैं? gandhi जी ने आंदोलन में तीन नारों को केंद्र में रखा, Punjab wrong, Khilafat wrong and Swaraj. Gandhi ji astute politician थे, उनको पता था मास अपील बढ़ाने के लिए उद्देश्य का ऐलान करना जरूरी है, रोड मैप पेश करने की नेसेसिटी कम है। khilafat नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के द्वारा राष्ट्रीय आंदोलन को नई दिशा और थ्रस्ट दिया गया, लेकिन gandhi जी को पता था कि लड़ाई लंबी होगी और अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव हासिल करने में वक्त लगेगा। फरवरी 1922 में chauri chaura इंसिडेंट के बाद gandhi जी ने एकाएक आंदोलन वापस ले लिया। congress के बहुत नेता अचंभित रह गए।
लेकिन gandhi जी को पता था कि इन दो सालों के गेन्स आगे काम आएंगे। आंदोलनकारियों को ये पहली बार महसूस हुआ कि british शासन को भी सीरियस चैलेंज दिया जा सकता है। 1920 में किसी को पता नहीं था आगे क्या होगा, लेकिन gandhi जी ने जनता को कन्विंस किया अनजस्ट कानून के खिलाफ प्रोटेस्ट करना उनका सिर्फ अधिकार ही नहीं मगर दायित्व भी है। उस पीढ़ी के प्रोटेस्टर्स ने आने वाले जनरेशन्स को रास्ता दिखाया और उनका काम सरल किया। khilafat नॉन कोऑपरेशन की सबसे बड़ी उपलब्धि hindu muslim यूनिटी थी। साथ ही gandhi जी ये भी मानते थे कि इस अलायंस में उनको भी शामिल करना चाहिए जिनको अछूत कहा जाता है। सौ साल बाद दलित पॉलिटिकल और सोशल रिप्रेजेंटेशन अभी भी अनफुलफिल्ड एजेंडा है। gandhi जी ने khilafat नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के चार स्टेजेस को फॉर्मुलेट किया था। पहला था अपने टाइटल्स और पुरस्कारों को वापस करना। gandhi जी ने अपने सारे मेडल्स जो british सरकार ने उन्हें भेंट किए थे august 1920 में लौटा दिए। अपने चिट्ठी में gandhi जी ने लिखा, Valuable as these honors have been to me, I cannot wear them with an easy conscience as long as my Muslim countrymen have to labor under a wrong done to their religious sentiment. Events that have happened during the past one month have confirmed that the imperial government have acted in an unscrupulous, immoral and unjust manner and have been moving from wrong to wrong in order to defend their immorality. I can retain neither respect nor affection for such a government. Hindustan की आज की सरकार इस फॉर्म ऑफ प्रोटेस्ट को अवार्ड वापसी लेबल करके बदनाम करती है। हिंदुस्तान में CAA और बाकी मुद्दे, चाहे जेएनयू और एएमयू में छात्र आंदोलन या फिर इकोनॉमिक और वर्कर्स इशू के खिलाफ जो प्रोटेस्ट चल रहे हैं, उनमें जो इंटर कम्युनिटी यूनिटी अब तक दिखाई दी सबसे इंस्पायरिंग है। हमें नहीं पता आगे क्या होगा। क्या आज का दौर 1973-74 के नवनिर्माण आंदोलन और संपूर्ण क्रांति का प्रतीक है? क्या जिस घटनाक्रम और पॉलिटिकल प्रोसेसेस में इंदिरा gandhi की सरकार उलझ गई थी, क्या वही इस सरकार के साथ रिपीट हो रहा है? कहा जाता है कि उम्मीद पे दुनिया कायम है। आज के युवाओं और आंदोलनकारियों का एक बड़ा तबका सिर्फ दूसरों से उम्मीद नहीं कर रही है, वह गलत कानून और इनसेंसिटिव सरकार के खिलाफ खुद लड़ने के लिए तैयार हैं और मैदान में उतर गए हैं।
शायद अनजाने में इतिहास के इस पन्ने से आज के भारतीयों ने बहुत कुछ सीखा है। उम्मीद करता हूं gandhi जी और बाकी नेशनल लीडर्स से ये भी सीखे कि किस तरह से पॉलिटिकल प्रोटेस्ट को कैलिब्रेट किया जाता है। नमस्कार।